गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपना YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन की। और इस रिवीजन में मैं केवल आपको वर्ड ही बताता हूं जो थोड़ा सा आपको रिफ्रेश हो जाए। पिछले जो प्रीवियस सिक्स डेज में जितनी भी हमने वोकैबुलरी की है तो इसमें हम सिर्फ वर्ड्स डिस्कस करते हैं, बाकी तो आप मैं आपको डेली करवाता ही हूँ सिनोनिम्स एंटोनिम्स, तो वो आप pdf में ही चेक कर लीजिएगा। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने इसलिए हम इसमें सिर्फ वर्ड ही थोड़ा रिफ्रेश करेंगे, थोड़ा रिवाइज करेंगे वर्ड को ही, और फटाफट से हम रिवीजन कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन की। और जो ये रिवीजन है वो है 21 से 26 जून तक। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला जो पहला जो हमारा वर्ड है वो है बिट्रेल। बिट्रेल वर्ड यहाँ पे अपना नाउन की तरह यूज हुआ है। बिट्रेल का मतलब होता है किसी तरह का धोखा, किसी तरह का विश्वासघात होना, उसे बोला जाता है बिट्रेल। अगला हमारा शब्द है इम्पेडिमेंट्स। इम्पेडिमेंट्स वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इम्पेडिमेंट का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई बाधा होना, कोई अड़चन, कोई रुकावट या किसी तरह का कोई अवरोध, तो उसे बोला जाता है इम्पेडिमेंट्स। अगला हमारा शब्द है एंटेंगलमेंट। एंटेंगलमेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एंटेंगलमेंट का मतलब होता है किसी भी तरह की प्रॉब्लम में फंसना, किसी भी तरह की कोई उलझन है या किसी भी तरह की कोई समस्या है उसमें फंस जाना, मतलब उलझ के रह जाना, इस तरह की कोई कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है तो उसमें उलझना, उसे बोला जाता है एंटेंगलमेंट। अगला हमारा शब्द है stand off. Stand off word यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टैंड ऑफ का मतलब होता है गतिरोध की स्थिति या अवरोध की स्थिति, मतलब यह किसी कोई फाइट है, कोई लड़ाई झगड़ा है तो दो पक्षों के बीच में गतिरोध की स्थिति या अवरोध की स्थिति होना, उसे बोला जाता है स्टैंड ऑफ। अगला हमारा शब्द है रिजिडिटी। रिजिडिटी वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। रिजिडिटी का मतलब होता है सख्ती के साथ पेश, पेश आना, कठोरता के साथ पेश आना, या ऐसी कोई स्थिति जो बहुत ही सीवियर हो, मतलब जिसमें बहुत ज्यादा कड़ापन हो, उसे बोला जाता है रिजिडिटी। अगला हमारा शब्द है पिल्फरेज। पिल्फरेज वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। पिल्फरेज का मतलब होता है छोटी मोटी चोरी, थेफ्ट हम बोल सकते हैं, स्टीलिंग बोल सकते हैं, छोटी मोटी चोरी को बोला जाएगा पिल्फरेज। ये न्यू वर्ड था, ध्यान रखिएगा, ध्यान से इसको देखिएगा, ये पिल्फरेज न्यू वर्ड है। यहाँ से हमारा 21 तारीख वाला दूसरा ट्यूटोरियल शुरू हुआ था। इसका पहला जो वर्ड है वो है क्लाउड। क्लाउड का यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। क्लाउड का मतलब होता है किसी पर किसी पर पूरी अपनी पूरी शक्ति के साथ जोरदार प्रहार करना या मुक्का मारना, पंच मारना किसी के ऊपर। एडिटोरियल में जिस वर्ड का यूज हुआ था क्लाउड का, वो हुआ था किसी का इन्फ्लुएंस या किसी की पावर, बहुत ज़्यादा कोई पावरफुल व्यक्ति है, इन्फ्लुएंस है जिसकी बहुत ज़्यादा प्रभावशाली व्यक्ति है, उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हुआ था क्लाउड वर्ड का। अगला हमारा शब्द है क्लर्जी।
क्लर्जी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। क्लर्जी का मतलब होता है किसी भी धर्म विशेष का कोई आधिकारिक नेता जो, जो कोई लीड करे, किसी भी रिलीजन को लीड करने वाला उसका कोई नेता, तो उसे बोला जाता है क्लर्जी। आप इनफॉर्मल लैंग्वेज में लें, जैसे हिंदू के हिंदू के मंदिर में पंडित लोग होते हैं, ईसाई के क्रिश्चियनिटी चर्च में क्या होते हैं, पादरी होते हैं, तो इस तरह से मुस्लिम्स के भी होते हैं, तो उन्हें भी हम क्लर्जी बोल सकते हैं। अगला हमारा शब्द टसल। टसल वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। टसल का मतलब होता है किसी के साथ किसी तरह का कोई लड़ाई झगड़ा होना, किसी बात को लेकर आपस में खींचतान होना, संघर्ष होना, उलझना आपस में, उसको बोला जाएगा टसल। अगला हमारा शब्द एचलॉन। एचलॉन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एचलॉन का मतलब होता है किसी भी संगठन में कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो किसी व्यक्ति का उसमें कोई उसका रैंक, उसका पद, उपाधि या उसका लेवल, स्तर, कौन सा रैंक है उसका, उसे बोला जाएगा एचलॉन। अगला हमारा शब्द है प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रोमिनेंट का मतलब होता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई बात होना, बहुत ज्यादा जो महत्वपूर्ण हो, बहुत ज्यादा प्रमुख हो, या यदि हम व्यक्ति की बात लेते हैं तो ऐसा कोई व्यक्ति जो कि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो, इंपॉर्टेंट हो, उसे भी बोला जाएगा प्रोमिनेंट। अगला हमारा शब्द है डॉन्टिंग। डॉन्टिंग वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डॉन्टिंग का मतलब होता है ऐसा कोई काम जिसमें थोड़ा सा हमें करेज की जरूरत पड़े, थोड़ा सा साहस करना पड़े, थोड़ा सा डराने वाला, भयभीत करने वाला, या जिससे हम थोड़ा करने से डर रहे हों, थोड़ा हतोत्साहित करने वाला, उसे बोला जाएगा डॉन्टिंग। अगला हमारा शब्द है शैम्बल्स। शैम्बल्स वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। शैम्बल्स का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो जहाँ पे बिल्कुल भी, बिल्कुल ही जहाँ पे डिसऑर्डर हो, कंफ्यूजन हो, अस्त व्यस्तता होना, या फिर बिल्कुल कंफ्यूजन होना किसी बात को लेकर, उसे बोला जाता है शैम्बल्स। यहाँ से हमारा जो अगला है, अगली डेट का एडिटोरियल शुरू हो रहा है 22 तारीख वाला। इसका पहला वर्ड है ब्रेड विनर्स। ब्रेड ब्रेड विनर्स यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ब्रेड विनर्स का मतलब होता है आ, कोई फैमिली में जो कमाने वाला व्यक्ति होता है, अर्जन करने वाला व्यक्ति, अपने आप को पालन पोषण करता है जो व्यक्ति, एक ही कमाने वाले व्यक्ति को सिंपल लैंग्वेज में यदि हम बोलें तो फैमिली में जो कमाने वाला व्यक्ति होगा उसको बोला जाएगा ब्रेड विनर, पालन करता, अर्जक। अगला हमारा शब्द है अवर्ड। अवर्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अवर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज को ठोक बजाकर कहना, बड़े ही निश्चय के साथ, बिल्कुल कॉन्फिडेंट वे में कहना, दावे के साथ कहना, या किसी भी चीज का प्रमाणित करना, किसी चीज को साबित करना, उसे बोला जाएगा अवर्ड। अगला शब्द है एम्पावरिश्ड। एम्पावरिश्ड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्पावरिश्ड का मतलब होता है बिल्कुल ही गरीब होना, कंगाल होना, बिल्कुल ही गरीबी की स्थिति होना, संसाधनों की बहुत ज्यादा कमी होना, दरिद्र, या हम यदि हम शक्तिहीन है, कमजोर है, दुर्बल है, तो उस कंटेक्स्ट में भी इस वर्ड का यूज होगा एम्पावरिश्ड का। अगला हमारा शब्द है अमेलोरेटिव। अमेलोरेटिव वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अमेलोरेटिव का मतलब होता है एकदम से उन्नतिशील होना, उन्नति करने वाला बन जाना, उन्नति मतलब सुधार करना किसी चीज में, विकासशील बनाना किसी चीज को, बेहतर बनाना चीजों को, इंप्रूव करना, बेटरमेंट के लिए कोई काम करना, उसे बोला जाता है अमेलोरेटिव।
अगला हमारा शब्द है कन्फाइनिंग। कन्फाइनिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। कन्फाइनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज को लिमिट करना, प्रतिबंधित कर देना, सीमित करना, उसे बोला जाएगा कन्फाइनिंग। अगला हमारा शब्द है इंटरवेंशंस। इंटरवेंशंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंटरवेंशंस का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई बाधा पैदा करना, हस्तक्षेप करना, व्यवधान उत्पन्न करना, उसे बोला जाएगा इंटरवेंशन। अगला हमारा शब्द है ऑर्फन्ड। ऑर्फन्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। ऑर्फन्ड का मतलब होता है ऐसे बच्चे जिनके माता पिता ना हो, जो यतीम हो, अनाथ हो, जिनके माता पिता ना हो, उन्हें बोला जाता है ऑर्फन्ड। यहाँ से देखिए अगला एडिटोरियल है, देख लीजिए आप, अगला एडिटोरियल शुरू होता है यहाँ से। इसका जो पहला वर्ड है वो है परपेचुअल। परपेचुअल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। परपेचुअल का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो कि निरंतर चला रहे, लगातार चलता रहे, या हम बोल सकते हैं बार बार घटित होने वाला कोई काम, उसे बोला जाएगा ऐसा कोई प्रोसेस जो बार बार कोई घटना घटित हो, दैट इज कॉल्ड परपेचुअल। अगला हमारा शब्द है इंस्टेंस। इंस्टेंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंस्टेंस का मतलब होता है किसी चीज का उदाहरण देना, एग्जाम्पल देना, उदाहरण पेश करना किसी चीज का, उसे बोला जाएगा इंस्टेंस। अगला शब्द है वर्टेक्सिस। वर्टेक्सिस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। वर्टेक्सिस का मतलब होता है किसी भी तरह, वर्टेक्सिस का जो मतलब होता है वो लिया जाता है एक्चुअली किस सेंस में, चक्रवात या बवंडर, जो समुद्र में तूफान या कोई आंधी तूफान आता है, उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज होता है वर्टेक्सिस का। एडिटोरियल में जो इस वर्ड का यूज हुआ था वो इसी कंटेक्स्ट में हुआ था। प्रॉब्लम का मतलब पहाड़ टूट पड़ना, समस्या में कठिनाइयों से घिर जाना, मतलब जो इस तरह की सिचुएशंस हैं उसमें मतलब प्रॉब्लम और कठिनाइयों से घिरना, तो उसे बोला गया था वर्टेक्सेस। अगला हमारा शब्द है परवेडिंग। परवेडिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। परवेडिंग का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि सर्वत्र विद्यमान हो। ये वर्ड यूज हुआ था कोरोना वायरस के सेंस में कि वो सभी जगह फैल चुका है, सभी जगह व्याप्त होना, सर्वव्यापक होना, उसे बोला जाता है परवेडिंग। अगला हमारा शब्द है लीवे। लीवे वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। लीवे का मतलब होता है किसी भी चीज में किसी तरह की छोट थोड़ी सी कोई छूट होना, गुंजाइश होना किसी बात की, कोई स्कोप हमें किसी चीज का दिख रहा है किसी चीज में, उसे बोला जाएगा लीवे। अगला हमारा शब्द है फॉर्ज्ड। फॉर्ज्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। फॉर्ज्ड का मतलब होता है किसी वस्तु को एकदम बिल्कुल डेवलप करने के लिए, उसको पावरफुल बनाने के लिए, सशक्त बनाने के लिए, या फिर उसको प्रोग्रेसिव बनाने के लिए विशेष प्रयत्न करना, इस तरह की कोशिशें करना, विशेष एफर्ट, प्रमुख रूप से कोशिशें करना, एफर्ट्स करना इस तरह के, उसे बोला जाता है फॉर्ज्ड। अगला शब्द है ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ऑटोनॉमस का मतलब होता है ऐसी कोई संस्था जो कि अपने आप से ही नियंत्रित होती हो, जिस पे किसी भी तरह का कोई कंट्रोल ना हो, उसे खुद ही डिसीजन लेने के अधिकार हैं, खुद ही सारी चीजें वो करे, तो ऐसी संस्था को बोला जाता है ऑटोनॉमस। जैसे हमारी जुडिशरी है, UPSC है, मैं कई बार एग्जांपल देता हूँ आपको, तो ये किस तरह की संस्थाएं हैं हमारी, ऑटोनॉमस बॉडीज हैं ये, जिन पर किसी तरह का कोई नियंत्रण, कंट्रोल ना हो।
ट्वेंटी थर्ड का यहाँ से आगे एडिटोरियल है, ट्वेंटी थर्ड डेट का यहाँ से आगे एडिटोरियल है, देख लीजिए आप। इसका जो पहला वर्ड है वो है इनोक्यूलेशन। इनोक्यूलेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इनोक्यूलेशन का मतलब होता है टीका, इंजेक्शन लगवाना, बीमारी से बचाव के लिए इंजेक्शन लगना या लगवाना, टीकाकरण, टीका लगाना, टीकाकरण करना, उसे बोला जाता है इनोक्यूलेशन। अगला हमारा शब्द है डिजर्नेबल। डिजर्नेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डिजर्नेबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो एकदम समझने में, जिसमें किसी भी तरह की कोई परेशानी, किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, जो एकदम सुस्पष्ट दिखाई दे, साफ तौर पर समझने योग्य कोई चीज होना, उसे बोला जाता है डिजर्नेबल। अगला हमारा शब्द है मॉर्टेलिटी। मॉर्टेलिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मॉर्टेलिटी का मतलब होता है किसी भी एक जगह पर मरने वालों की संख्या या मृत्यु दर से इसका मतलब होता है, उसे बोला जाता है मॉर्टेलिटी। अगला हमारा शब्द है लैगर्ड। लैगर्ड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। लैगर्ड का मतलब होता है एकदम से सुस्त होना, एकदम से निस्तेज होना। यदि हम व्यक्ति की बात ले लिए, सुस्त व्यक्ति, निस्तेज व्यक्ति, यहाँ ये बात हुई थी अपना इकोनॉमी के सेंस में बात हुई थी यहाँ पे ये, तो मंद निस्तेज होना मतलब ढीले, मतलब धीमी गति से चलना कोई चीज़, स्लो मोशन में चलना कोई चीज़, उसे बोला जाता है, या इस, इस तरह से परफॉर्म करना, उसे बोला जाएगा लैगर्ड। अगला शब्द है प्लॉजिबल। प्लॉजिबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्लॉजिबल का मतलब होता है ऐसी कोई बात जिसे कि स्वीकार किया जा सके, स्वीकार करने योग्य, एकदम वो ठीक हो, मतलब क्रेडिबल हो, तर्कसंगत हो और वो फिजिबिलिटी हो उसमें, मतलब मुमकिन वो चीज़ हो, उसे बोला जाता है प्लॉजिबल। अगला हमारा शब्द है क्वाड्रुपल्ड। क्वाड्रुपल्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। क्वाड्रुपल्ड का मतलब होता है चार गुना वृद्धि होना किसी चीज में, फोर फोल्डेड हम बोल रहे हैं, फोर टाइम्स किसी चीज को हम बोल रहे हैं कि ये चार गुना है, फोर फोल्ड, फोर टाइम, चार गुना बढ़ जाना, किसी बढ़ोतरी हो जाना किसी चीज में, उसे बोला, उसे बोला जाएगा इंग्लिश में क्वाड्रुपल्ड। यहाँ से अगला एडिटोरियल है, आप देख लीजिए ट्वेंटी थर्ड का ही। इसका पहला वर्ड है क्रीप। क्रीप वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। क्रीप का मतलब होता है धीरे धीरे आगे बढ़ना, स्लो मोशन में स्लोली स्लोली फॉरवर्ड मूविंग करना आगे, या हम बोल सकते हैं दूसरे कंटेक्स्ट में मैंने आपको बताया था कि इस तरह से चलना, चुपचाप चलना, जिससे कि हमें कोई नोटिस ना कर सके, उसे बोला जाता है क्रीप। अगला हमारा शब्द है रिटार्डिंग। रिटार्डिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रिटा-, रिटार्डिंग का मतलब होता है किसी भी चीज की प्रोग्रेस को रोक देना, विराम लगा देना, प्रगति रोकना किसी चीज की, उसकी गति को धीमा कर देना, उसे बोला जाता है रिटार्डिंग। अगला हमारा शब्द है इंटेंट। इंटेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंटेंट का मतलब होता है हमारा किसी बात को बोलने का अभिप्राय, हमारा कोई इरादा या अभिलाषा, हमारी कोई इच्छा हो किसी काम को करने के लिए, तो उसे बोला जाएगा इंटेंट। एक मैंने और चीज़ बताई थी आपको, ध्यान मग्न होना, मतलब इतना ज़्यादा अपने आप में ध्यान मग्न होना कि हमें पता ही ना आसपास हो कि क्या चीज़ें हो रही हैं, क्या चीज़ें घटित हो रही हैं, तो अपने ही ध्यान में लीन होने को भी बोला जाता है इंटेंट। एडिटोरियल में जो उसका यूज़ हुआ था वो होता है इसी सेंस में कि हमारा क्या बात बोलने का क्या इरादा है, क्या हमारा अभिप्राय है, उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हुआ था इंटेंट का।
अगला हमारा शब्द है प्रोटेक्टेड। प्रोटेक्टेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रोटेक्टेड का मतलब होता है ऐसी कोई क्रियाविधि, ऐसा कोई प्रोसेस, ऐसा कोई काम जो कि बहुत लंबी अवधि तक चले, जो दीर्घकालीन हो, बहुत ज़्यादा लेंदी होना, उसे बोला जाता है प्रोटेक्टेड। अगला शब्द है हाक। हाक वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। हाक का मतलब होता है किसी को भी बड़े ध्यान से सुनना, मतलब अपनी पूरी अटेंशन दे देना उसकी तरफ। कोई बोल रहा है और हम उसे बड़े ध्यान से सुन रहे हैं, आप पता नहीं मुझे सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, आप मुझे हाक तरीके से सुन रहे हैं कि नहीं, तो बड़े ध्यान से सुनना किसी को, उसे बोला जाता है टू लिसन समबडी, मतलब बिल्कुल pay attention, that is called hark. अगला हमारा शब्द है एम्बिग्यूटी। एम्बिग्यूटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एम्बिग्यूटी वर्ड बहुत बार पेपर में पूछा गया है सिनोनिम्स एंटोनिम्स में। एम्बिग्यूटी का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो कि बिल्कुल अस्पष्ट हो, जिसमें संदिग्धता हो, मतलब हम कंफ्यूज हो रहे हैं उस चीज़ के बारे में, हमने दुविधा है, अनसर्टनिटी होना किसी चीज़ में, उसे बोला जाता है एम्बिग्यूटी। अगला हमारा शब्द है हेदर्टो। हेदर्टो वर्ड यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। हेदर्टो वर्ड का मतलब होता है अब तक हम कोई बात बोल रहे हैं और हम इंडिकेट कर रहे हैं कि अब तक क्या हुआ, सो सो फार, अब तक कोई किसी काम की हम बात करें, किसी कोई बात हम ले रहे हैं और हम इस वर्ड का यूज कर रहे हैं अब तक का, तो उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज होता है हेदर्टो का। यहाँ से ट्वेंटी फोर्थ जून का वोकैब शुरू हो रहा है, इसका एडिटोरियल आप देख सकते हैं हेडिंग। इसका पहला वर्ड है अमलगम। अमलगम वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। अमलगम का मतलब होता है दो या दो से अधिक चीजों का आपस में मिल जाना, मिश्रण होना, उसे बोला जाता है अमलगम। अगला शब्द है एंट्रेंच। एंट्रेंच वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एंट्रेंच का मतलब होता है एकदम मजबूत, मजबूती प्रदान करना किसी चीज को, एकदम से मजबूत स्थिति बनाना, या हम बोल सकते हैं मोर्चाबंदी करना। यदि हम सेना की सेंस में इस वर्ड को लेते हैं तो मोर्चाबंदी करने को बोला जाएगा एंट्रेंच, या किसी को मजबूती प्रदान करना, मजबूत स्थिति बनाना, दैट इज कॉल्ड एंट्रेंच। अगला हमारा शब्द है वनरेबल। वनरेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। वनरेबल का मतलब होता है ऐसी कोई बात, ऐसी कोई स्थिति, ऐसा कोई पर्सन जो कि बेहद नाजुक हो, बेहद कमजोर हो, बहुत ज्यादा दुर्बल, जिसे कि इजीली मेंटली या फिजिकली हम हर्ट कर सकें। संवेदनशील होना, अति संवेदनशील होना, उसे बोला जाता है वनरेबल। अगला हमारा शब्द है वेसिलेट। वेसिलेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। वेसिलेट वर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज में अस्थिरता होना, मतलब डगमगाना, वो स्थिर ना हो, वो विचार भी हो सकते हैं, कोई स्थिति भी हो सकती है, उसे बोला जाता है वेसिलेट। हिचकिचाना, अस्थिरता या डगमगाना, दैट इज कॉल्ड वेसिलेट। अगला हमारा शब्द है रिलक्टेंस। रिलक्टेंस वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिलक्टेंस का मतलब होता है हम किसी भी काम को करने की अनिच्छा जताना, मतलब हमारी इच्छा ना हो रही हो कोई काम करने की, उसमें अरुचि दिखाना, विमुखता दिखाना, उसे बोला जाएगा रिलक्टेंस। अगला शब्द है विगरस। विगरस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। विगरस का मतलब होता है किसी भी काम को करने में बड़ी मतलब जोश से करना, बड़े जोश जोश खरोशों से करना किसी काम को, बहुत ज़्यादा फुर्तीले तरीके से करना। औद्योगिक व्यवसाय भी मैंने इसलिए लिखा था क्योंकि लेबोरियस तरीके से किसी काम को करना, एनर्जेटिक वे में करना कोई काम, उसे बोला जाता है विगरस।
अगला हमारा शब्द है डेक्सटेरिटी। डेक्सटेरिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डेक्सटेरिटी वर्ड का मतलब होता है आ, किसी भी काम को करने में हमारी स्पेशलाइजेशन होना, दक्षता, जब बड़ी चतुराई के साथ कोई कार्य करना, स्किलफुली तरीके से, प्रोफिशिएंसी किसी काम को करने में होना, कौशल, निपुणता, उसे बोला जाता है डेक्सटेरिटी। वो हमारे माइंड की भी हो सकती है, हमारे हाथों से भी कोई हम काम कर रहे हैं तो उसकी भी हो सकती है। दैट इज कॉल्ड डेक्सटेरिटी। हमारी ability, talent, that is called dexterity. अगला हमारा शब्द है नेसेंट। नेसेंट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। नेसेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उसकी आरंभिक अवस्था में होना, मतलब वो अभी शुरुआत ही हुई है किसी चीज़ की, या हम बोल सकते हैं डेवलपिंग स्टेज में कोई चीज़ होना, विकासशील अवस्था में होना, उसे बोला गया है नेसेंट। अगला हमारा शब्द है रोबस्ट। रोबस्ट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। रोबस्ट का भी मतलब वही होता है किसी भी चीज़ का उसकी मजबूत स्थिति में होना। या जब भी ये वर्ड आता है तो मैं आपको एक बात बताता हूँ कि पर्सन के लिए भी ये वर्ड यूज हो सकता है। ऐसा कोई व्यक्ति जो कि मोटा तगड़ा हट्टा कट्टा हो उसे बोला जाएगा रोबस्ट। अगला हमारा शब्द है स्टॉन्च। स्टॉन्च वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। स्टॉन्च का मतलब होता है किसी का प्रबल समर्थक होना, किसी को इतना तक समर्थन करना कि हम उसके लिए लड़ मरने के लिए भी तैयार हैं, एकदम से वफादार होना, कट्टर होना, किसी का बिल्कुल जोर शोर तरीके से समर्थन करना, that is called staunch. Editorial यहाँ से अगला शुरू हो रहा है, देख लीजिए। इसका जो पहला वर्ड है एडिटोरियल का वो है प्रोवोकेशन। प्रोवोकेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रोवोकेशन का मतलब होता है किसी को उकसाना, किसी बात के लिए भड़काना, उत्तेजित करना किसी को, उसे बोला जाता है प्रोवोकेशन। अगला शब्द है मजल। मजल वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। मजल का मतलब होता है किसी भी चीज को सप्रेस कर देना, मतलब डोमिनेट करना, दबा देना, कुचल देना, उसको डेवलप ना होने देना या कंट्रोल करना किसी को, उसे बोला जाता है मजल। अगला हमारा शब्द है डेस्पोटिक। डेस्पोटिक वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डेस्पोटिक का मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति जिसपे किसी भी तरह का कोई नियंत्रण ना हो, स्वेच्छाचारी होना बिना नियंत्रण के, या हम अगर नेता की बात करें तो निरंकुश, जहां ऐसा कोई देश या ऐसा कोई नेता जो कि एकदम जहां निरंकुशता हो बिल्कुल, दैट इज कॉल्ड डेस्पोटिक. अगला शब्द है नीजक। नीजक वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। नीजक का मतलब होता है किसी भी चीज का उसके स्वाभाविक तरीके से होना, ऑटोमेटिक तरीके से होना, उसे बोला जाता है नीजक, या स्वाभाविक प्रतिक्रिया देना, स्वाभाविक होना किसी चीज का, दैट इज कॉल्ड नीजर्क। अगला शब्द है प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रैग्मेटिक का मतलब होता है किसी भी काम में मतलब ख्याली पुलाव ना बनाना, किसी भी चीज में व्यवहारिकता होना, प्रैक्टिकलिटी होना, रियलिस्टिक कोई चीज हो, यथार्थवादिता होना, प्रैक्टिकलिटी होना, व्यवहारिकता होना, उसे बोला जाएगा प्रैग्मेटिक। यहाँ से ट्वेंटी फिफ्थ जून का एडिटोरियल शुरू हो रहा है, देख लीजिए वोकैबुलरी का ये डेट है और ये एडिटोरियल का हेडिंग है। इसका पहला वर्ड है अवर्ट। अवर्ट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अवर्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को होने से रोक देना, और खासकर वो अनप्लीजेंट कोई चीज़ हो, ऐसी कोई बात हो, उसको घटने ना देना, घटने से रोक लेना, टालना किसी चीज़ को, अवर्ट करना, उसे बोला जाएगा अवर्ट।
अवॉइड करना किसी चीज़ को, मतलब सिंपल लैंग्वेज में बोल सकते हैं आप। अगला शब्द है डेबिलिटेट। डेबिलिटेट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डेबिलिटेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को कमज़ोर कर देना, निर्बल कर देना, वीकन कर देना, उसे बोला जाता है डेबिलिटेट। अगला हमारा शब्द है एंग्विश। एंग्विश वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एंग्विश का मतलब होता है हमें किसी तरह का कोई मेंटल या फिजिकली कोई कष्ट हो रहा है, पेन हो रही है, हमारा दुख, पीड़ा, वेदना या व्यथा, उसे बोला जाएगा एंग्विश। अगला हमारा शब्द है एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एप्रीहेंशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ के, किसी भी चीज़ के होने का डर हमें किसी चीज़ से लग रहा है, भय हमें लग रहा है, आशंका हमें किसी मतलब कोई बुरा होने वाला है तो इस चीज़ की हमें कोई आशंका लग रही है, वो मैंने बताया था आपको, उस कंटेक्स्ट में यूज होता है एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन का एक और मतलब मैंने आपको बताया था कि गिरफ्तारी यदि किसी की हो जाती है, जेल में यदि किसी को डाला जाता है, तो उस कंटेक्स्ट में भी इस वर्ड का यूज हो सकता है एप्रीहेंशन का। अगला हमारा शब्द है मॉफ्ट। मॉफ्ट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मॉफ्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का मतलब किसी भी चीज़ में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाना, उसका चेंज हो जाना। और ये वर्ड यूज हुआ था जैसे कोरोना वायरस जो है उसके नए नए रूप सामने आ रहे हैं, जैसे डेल्टा है, कई सारे रूप हैं कोरोना वायरस के, तो वो क्या हो रहा है, रूप परिवर्तन कर रहा है। तो रूप परिवर्तन होना, आकार बदलना किसी चीज़ का, that is called morphed. Important word है और न्यू वर्ड भी है, नोट कर लीजिएगा। अगला हमारा शब्द है अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जो आज से पहले कभी घटित ना हुई हो, तो उसे हम शुद्ध हिंदी में बोलेंगे अभूतपूर्व या अद्वितीय, और उसको इंग्लिश में बोला जाएगा अनप्रेसिडेंटेड। अगला हमारा शब्द है मॉडिकम। मॉडिकम वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मॉडिकम का मतलब होता है बहुत थोड़ी मात्रा में होना, क्वांटिटी की हम बात कर रहे हैं तो बहुत अल्प मात्रा में अंश होना किसी चीज का, थोड़ा सा भाग, थोड़ा अंश, उसे बोला जाता है मॉडिकम। अगला हमारा शब्द है एम्पेरेटिव। एम्पेरेटिव वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्पेरेटिव का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो बेहद आवश्यक हो, अति महत्वपूर्ण, बहुत ज्यादा जरूरी, अत्यावश्यक, अनिवार्य, आवश्यक होना, उसे बोला जाता है एम्पेरेटिव। एडिटोरियल का हेडिंग दूसरा शुरू हो रहा है, देख लीजिए। स्पोर्ट्स मोटिवेटेड था ये एडिटोरियल। इसका पहला वर्ड है बट्रेस। बट्रेस वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बट्रेस का मतलब होता है किसी भी चीज को डिफेंसिबल बनाना, मतलब इतना मजबूती प्रदान करना, किसी को सपोर्ट करना, किसी चीज को समर्थन देना बिल्कुल कड़े तरीके से, या मजबूत बनाना, उसको स्ट्रॉन्ग करना, स्ट्रेंथन करना, बोल्स्टर करना, उसे बोला जाता है बट्रेस। अगला हमारा शब्द है सॉलेस। सॉलेस वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। सॉलेस का वैसा मतलब होता है किसी को ढांढस बधाना, ढांढस बधाना, मतलब सांत्वना देना, किसी तरह की दिलासा देना। एडिटोरियल में जो इस वर्ड का यूज हुआ था वो हुआ था संतुष्टि या तसल्ली की सेंस में भी इस वर्ड का यूज हुआ था कि हमें संतुष्टि है, तसल्ली है किसी बात को लेकर, उस कंटेक्स्ट में इसका यूज हुआ था सॉलेस का।
अगला हमारा शब्द है अब्रेसिव। अब्रेसिव वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अब्रेसिव का मतलब होता है सतह से इसका यूज हुआ था। आ, मैंने बताया था आपको जो क्रिकेट जिस पे खेला जाता है, पिच पर खेला जाता है, तो उस कंटेक्स्ट में इसका यूज हुआ था अब्रेसिव वर्ड का, मतलब खुरदरी पिच की सेंस में, खुरदरा होना, सतह का खुरदरा होना, खरोंचदार होना, दैट इज कॉल्ड अब्रेसिव। अगला हमारा शब्द रेलिश्ड। रेलिश्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रेलिश्ड का मतलब होता है किसी भी चीज का आनंद लेना, स्वाद लेना, या हम बोल सकते हैं हम किसी बात की मतलब कुछ होने की हम बड़े उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहे हैं, बड़ी बड़े मतलब हम वेट कर रहे हैं किसी चीज़ का कि ये चीज़ होने वाली है और हमें मतलब एंग्जाइटी है इस चीज़ की, तो उसे बोला जाता है रेलिश्ड, या स्वाद लेना, आनंद लेना, दैट इज कॉल्ड रेलिश्ड। अगला हमारा शब्द है मीगर। मीगर वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। मीगर का मतलब होता है मात्रा में बहुत कम होना, थोड़ा होना, एकदम स्वल्प मात्रा में, मतलब थोड़ा सा बहुत कम मात्रा में होना, दैट इज कॉल्ड मीगर। अगला वर्ड है नॉस्टैल्जिया। नॉस्टैल्जिया वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। नॉस्टैल्जिया का मतलब होता है हम बीते पलों को, हमारी कोई सुखद क्षण है, कोई दुखद क्षण है, और उन पलों को याद करके, कोई बीते पल हैं उनको याद करके आ, ऐसी कोई फीलिंग्स हमें आ रही है, उनकी जो मिश्रित भावना होगी, ऐसी इस तरह की कोई फीलिंग्स होगी, तो इसमें डूबे रहने की मतलब कंडीशन को बोला जाएगा, ऐसी सिचुएशन को बोला जाता है नॉस्टैल्जिया। इंपॉर्टेंट वर्ड है। अगला शब्द है मिस्टेक। मिस्टेक वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। मिस्टेक का मतलब होता है किसी भी चीज में, किसी भी चीज में कोई मिस्ट्री है, किसी तरह की कोई रहस्य है, मिस्ट्री है कि क्या होने वाला है, क्या होगा, तो उसके कारण वो चीज क्या बन जाती है, इंटरेस्टिंग बन जाती है, दिलचस्प बन जाती है, तो उसे बोला गया था मिस्टेक। अगला शब्द एट्रिशन। एट्रिशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एट्रिशन का मतलब होता है मतलब किसी को, किसी के ऊपर एकदम से धावा बोल देना, एकदम से मतलब अपने शत्रु को कि उसको समय समय पर आक्रमण करना, ये देखिए मैंने लिखा है समय समय पर आक्रमण करना शत्रु को दुर्बल बनाने के लिए, उसे हम क्या कर रहे हैं स्पेशली उसको हम कमजोर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज होता है एट्रिशन वर्ड का। अगला हमारा एडिटोरियल यहाँ से शुरू होता है, देखिए 26 तारीख वाला, मतलब पिछले कल का ही। पहला वर्ड है इसका रेस्टोरेशन। रेस्टोरेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ था। रेस्टोरेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। इसका मतलब होता है किसी भी चीज की पुनः बहाली करना, पुनः वापसी होना किसी चीज की, उसे बोला गया है रेस्टोरेशन, मतलब रिहेबिलिटेशन करना, रिकवरी करना, दैट इज कॉल्ड रेस्टोरेशन. अगला शब्द है कल्मिनेशन। कल्मिनेशन वर्ड यहाँ पे नाउन का है। कल्मिनेशन का मतलब होता है किसी भी चीज का उसके अंतिम चरण में होना, समापन पर होना, चरम बिंदु पर होना, या हम बोल सकते हैं शिखर पर होना, उसे बोला जाता है कल्मिनेशन।
अगला हमारा शब्द है डिलिमिटेशन। डिलिमिटेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिलिमिटेशन का मतलब होता है सीमांकन करना, सीमा निर्धारण करना, परिसीमन करना, भूमि का बाउंड्री इंडिकेट करना, उसको बोला जाता है डिलिमिटेशन। अगला हमारा शब्द है रैंकर। रैंकर वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रैंकर का मतलब होता है किसी भी तरह का किसी बात को लेकर कोई गुस्सा होना, या हम बोल सकते हैं बिटरनेस भरी भावनाएं रखना किसी के प्रति, उसे बोला जाता है रैंकर। अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है अपने ओपिनियन हम एक्सप्रेस कर रहे हैं और किस तरह से कर रहे हैं, बड़ी कठोरता के साथ, सख्ती के साथ हम अपनी फीलिंग्स जो हैं वो उजागर कर रहे हैं, या इस तरह की भावनाएं रखना किसी के प्रति, उसे बोला गया है स्ट्रिंजेंट। अगला शब्द है टर्मॉइल। टर्मॉइल वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। टर्मॉइल का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जिसमें कि डिसऑर्डर हो, कंफ्यूजन हो, अनसर्टनिटी हो, एंग्जाइटी हो, उसे बोला जाता है टर्मॉइल। अगला हमारा शब्द है हैलो। हैलो हॉलो वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ, माफ कीजिएगा हॉलो है। हॉलो वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। हॉलो का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो बिना किसी काम की हो, मतलब निरर्थक होना, उसका कोई भी इन्फ्लुएंस ना हो, इफेक्टिवलेस, इफेक्टिव मतलब उसकी इफेक्टिवनेस ही ना हो, अप्रभावी होना या खोखला होना, उसे बोला जाता है हॉलो, मतलब खोखले दावे करना किसी बात के लिए, दैट इज कॉल्ड हॉलो। अगला शब्द है रिजेंटमेंट। रिजेंटमेंट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिजेंटमेंट का मतलब होता है किसी बात को लेकर नाराजगी जताना, अपनी नाखुशी जताना, अप्रसन्नता दिखाना, उसे बोला गया है रिजेंटमेंट। अगला शब्द है रेटोरिक। रेटोरिक वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। रेटोरिक का मतलब होता है शब्दों को, मतलब शब्दों को यूज करने की कला, भाषण देने की कला या वाकपटुता कि शब्दों को किस तरह से यूज किया जाना है, दैट इज कॉल्ड रेटोरिक। जैसे हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है बड़ा अच्छा भाषण देते हैं, बहुत अच्छे वाकपटुता है उनमें, दैट इज कॉल्ड रेटोरिक। ये दूसरा एडिटोरियल था हमारा 26 का, देख लीजिए। हमारा पहला वर्ड है इसका सबड्यूड। सबड्यूड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सबड्यूड का मतलब होता है दबा दबा सा होना, बिल्कुल मंद मंद होना, बुझा बुझा सा होना, उसको बोला जाता है सबड्यूड। अगला हमारा शब्द है बग बियर। बग बियर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। बग बियर का मतलब होता है किसी से, किसी चीज से हमें डर लग रहा हो, किसी चीज का हवा या डरावनी कोई चीज होना, या हम, मैंने आपको बताया था कि बच्चों को डराने के लिए हम किसी भी चीज़ का यूज करते हैं, कोई काल्पनिक प्राणी है कि इस तरह से ये हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, तो उसे बोला जाता है बग बियर। अगला शब्द है फैग, और ये न्यू वर्ड था। फैग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। फैग का मतलब होता है किसी भी काम को करने के बाद हमें बहुत ज़्यादा थकावट हो जाना, बहुत ज़्यादा टायर्डनेस होना, थकान हो जाना, फटीग होना, टायर होना, उसे बोला जाता है फैग।
अगला शब्द है इम्पेरियस। इम्पेरियस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इम्पेरियस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा प्राउडी होना, अपने आप पे बहुत ज़्यादा घमंड करना किसी बात को लेकर, घमंडी होना, प्राउडी होना, एरोगेंट, बहुत ज़्यादा arrogant, that is called imperious. अगला हमारा शब्द है एस्ट्यूट। एस्ट्यूट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एस्ट्यूट का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा धूर्त हो, बहुत ज़्यादा चालाक होना, बहुत ज़्यादा होशियार, कपटी, उसको बोला जाता है एस्ट्यूट। अगला हमारा शब्द है डिफ्लेक्टेड, और ये डिफ्लेक्टेड वर्ड वीकली vocabulary के रिवीजन का अंतिम शब्द है। डिफ्लेक्टेड का मतलब होता है किसी भी कोई चीज़ किसी चीज़ में टकराकर अपनी दिशा अगर बदल लेती है, तो ये गोल की सेंस में मैंने बताया था आपको, स्पोर्ट्स में मोटिवेटेड क्योंकि एडिटोरियल था, तो डिफ्लेक्टेड का मतलब होता है टकराकर दिशा बदल बदल जाना किसी चीज़ की, तो उसे डाइवर्ट हो जाना, डाइवर्टेड, डेविएटेड, डाइवर्ज्ड, उसे बोला गया है डिफ्लेक्टेड। तो ये वीकली vocabulary का अंतिम शब्द था रिवीजन का। तो यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको लगता है कि वीडियो शेयर करने लायक है तो अगर हो सके तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और please bell notification, bell icon please दबा दीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ ज़रूर करके आप सुझाव दीजिएगा। अपना कोई आपका सजेशन है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में पिन कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक कर दीजिएगा, वो तो कर ही दीजिएगा ना अच्छी लगे तो। तो आज के vocabulary में इतना ही, वीकली vocabulary के रिवीजन में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.